हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबों का ABC ACADEMY पर। फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में स्पार्क पब्लिकेशन का प्रैक्टिस सेट नंबर 26 लगाने वाले हैं। इससे पहले स्पार्क का और भी क्लास दिया जा चुका है। जो भी लोग नए हैं, बिहार दरोगा की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, प्ले लिस्ट आकर चेक करिए। बिहार दरोगा के लिए ढेर सारा प्रैक्टिस सेट अवेलेबल है, जिसमें कि आपका ज्ञान बिंदु, क्राउन, एडुटेरिया, प्लेटफॉर्म, स्पार्क आप देख ही रहे हो। काफ़ी सारा क्लास आपके लिए है, तो आप एक बार प्ले लिस्ट आकर जरूर चेक कर लीजिएगा। आइए आज के इस क्लास के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को देखते हैं। निम्नलिखित अंग्रेजों में से किसे जहांगीर ने खान की उपाधि से सम्मानित किया था? सही जवाब है option number B, sir Thomas Roe को। ध्यान रखें, ब्रिटिश दूत सर थॉमस रो को मुगल सम्राट जहांगीर ने खान की उपाधि से सम्मानित किया था। इसे आप जरूर से जरूर याद रखेंगे। नंबर सेकेंड, निम्नलिखित में से किसने विस्तृत सिंचाई की नीति का सूत्रपात किया था? ऑप्शन नंबर आपको सी बताना है, लॉर्ड डलहौजी। इसका समय जो है शासनकाल, मतलब ये जो थे 48 से लेकर के 56 तक बने हुए थे। इन्हीं के समय में ध्यान रखेंगे, सार्वजनिक जैसे निर्माण विभाग है, इसकी स्थापना की गई थी, सिंचाई है, यातायात है, इन सबको सिस्टमेटिक ढंग से बनाने का काम अगर पूछेगा किसके द्वारा, तो लॉर्ड डलहौजी के ही समय में इन्हीं के द्वारा किया गया था। शीश महल कहाँ पर स्थित है? शीश महल ऑप्शन नंबर डी, आगरा बता दीजिएगा, डी राइट आंसर है। शीश महल का मतलब दर्पणों का महल है। लाहौर किले के उत्तर पश्चिम जो पश्च, उत्तर पश्चिम का जो कोना वाला एरिया है वहीं पे यह स्थित है। 1631 ईस्वी और 32 ईस्वी इसमें मुगल सम्राट शाहजहां के ही शासनकाल में इसका निर्माण हुआ था। अगर पूछेगा शीश महल कब बनकर तैयार हुआ, आराम से आप 1631 और 32 का टाइम ध्यान रखिएगा और इसे आपको बता देना है। नंबर फोर, सतत अल अरब इन सब में से कहाँ के बीच का सीमांकन बनाती है, कहाँ का ये रेखा निर्धारण करती है, कहने का ये मतलब है। नंबर फोर के लिए आपको ऑप्शन नंबर बताना है बी, ईरान और इराक के बीच में सतत अल अरब सीमांकन का निर्माण करती है। इनमें से किन्हें सार्वजनिक काका कहा जाता था? ऑप्शन नंबर डी, गणेश से गणेश वासुदेव जोशी को। गणेश वासुदेव जोशी पूना सार्वजनिक सभा के संस्थापक सदस्य थे। उन्हें प्यार से सभी क्या कहते थे? काका। किसे कहते थे? गणेश वासुदेव जोशी को। निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र भूकंप द्वारा सबसे कम प्रभावित हुआ है? ऑप्शन नंबर सी, मालवा पठार। कौन सा क्षेत्र है जो भूकंप के द्वारा सबसे कम प्रभावित हुआ? मालवा पठार। बुंदेलखंड, छोटा नागपुर, रायपुर, इन सब पे अच्छा खासा इफेक्ट पड़ा है भूकंप की वजह से, लेकिन मालवा के पठार पे बहुत कम पड़ा है। निम्नलिखित में से कौन चौगान यानी कि पोलो खेलते समय मारा गया था? ए ऐबक, कुतुबुद्दीन ऐबक आप ध्यान रखेंगे, दिल्ली सल्तनत का पहला शासक कुतुबुद्दीन ऐबक।
इनकी मृत्यु हो जाती है वर्ष 1210 ईस्वी में। हर एक डेट को आप ज़रूर से ज़रूर याद करते चलिए। जो लोग नए हैं आपको डेट याद करना ही पड़ेगा, डेट से भी सवाल पूछा जाएगा। 1210 ईस्वी में चौगान खेलते हुए। अच्छा, अब सवाल बन सकता है कहाँ पर इनकी मृत्यु हुई थी, ज़रा यह बताइए। इसके लिए आपको लाहौर बताना है। कहाँ पर? लाहौर में पोलो खेलते हुए इनकी मृत्यु हुई थी। मदन मोहन मालवीय ने दी हिंदुस्तान टाइम्स की अर्थव्यवस्था के लिए निम्न में से किस बैंक से ऋण लिया था? A right answer Punjab National Bank से ऋण लिए थे। सवाल बन सकता है कितने रुपए का ऋण लिए थे? यहाँ पे आप पचास हजार याद रखिएगा, पचास हजार रुपये का कर्ज लिए थे पंजाब नेशनल बैंक से। महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम सत्याग्रह के हथियार का प्रयोग कहाँ पर किए थे? दक्षिण अफ्रीका में। डी राइट आंसर है। एनसीईआरटी सार संग्रह का अब मैक्सिमम से मैक्सिमम जो क्वेश्चंस है वो मिल रहा है। क्लास आप लोगों को एनसीईआरटी सार संग्रह दिया जा रहा है और अब देखिए सारे के सारे सवाल आपको पता चलेगा यहीं से आ रहा है। जो भी लोग नए हो ध्यान रखिए, सत्ताईस हजार से ज़्यादा प्रश्नों का संग्रह एनसीईआरटी सार संग्रह बुक में दिया गया है, जिसका कि क्लास आप लोगों को दिया जा रहा है। प्लेलिस्ट आकर चेक कर लें। अगर आप उस पर कमांड कर लेते हैं तो ध्यान रखिए सत्तर से अस्सी परसेंट क्वेश्चन आपका वहीं से सॉल्व हो जाएगा, उसी टॉपिक से उसी बुक से आपका कंप्लीट हो जाएगा। इसीलिए उस पर ज़रूर से ज़रूर पकड़ बना लीजिए। दरोगा में अगर एक सीट चाहते हैं पकड़ बनाना ही पड़ेगा एनसीईआरटी सार संग्रह पे। एनसीईआरटी सार संग्रह का मतलब एनसीईआरटी का संपूर्ण निचोड़ दिया हुआ है, उसके अलावा कोई भी सवाल कहीं से नहीं आएगा, करंट अफेयर्स को बस छोड़ के। अंक गणित में दशमलव संकेत का आविष्कार किसने किया था? ऑप्शन नंबर सी ग्रीकों के द्वारा किया गया था। चलिए नंबर इलेवन है आपके लिए, कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। भगवान जो बुद्ध हैं इनका जन्म हुआ था कितना ईसा पूर्व में? नंबर इलेवन का right answer A B C D जो भी हो कमेंट करके ज़रूर बताइए। सब नेक्स्ट वाले क्लास में इसका आंसर बता दिया जाएगा। सबसे बड़ा हिमनद निम्नलिखित में से कौन सा है? सबसे बड़ा हिमनद है गंगोत्री। इसका क्षेत्रफल हिमनद का पूछेगा ना 25 किलोमीटर बताइएगा। यहाँ पे रंडून करके दिया हुआ है, इसका है 16 किलोमीटर। याद करते चलिए फ्रेंड्स, जरूर याद करते चलिएगा, आप ही लोगों के लिए कहा जा रहा है। इसका भी है सेम 16 किलोमीटर और केदारनाथ का है 14 किलोमीटर। इन सबको जरूर याद कर लीजिएगा। कालचूरी की राजधानी थी कहाँ? कालचूरी की option number D right answer Tripuri थी। कालचूरी की राजधानी कहाँ थी? त्रिपुरी। तारीख ए फिरोज शाही लिखा गया था। ऑप्शन नंबर आपको यहाँ पे जियाउद्दीन बर्नी याद रखना है। जियाउद्दीन बर्नी के द्वारा तारीख ए फिरोज शाही लिखा गया था। तारीख ए फिरोज शाही मतलब कहिए कि दो ग्रंथ है, एक का जो लेखक है जियाउद्दीन बर्नी है और दूसरे का शम्स सिराज अफीफ है। शम्स सिराज अफीफ करके है, दूसरे का ये लेखक है। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर डी याद रखना है, जियाउद्दीन बर्नी के द्वारा। तुलसीदास किनके शासनकाल के दौरान के हैं? ए अकबर, राइट आंसर है। महाकवि तुलसीदास अकबर, साथ ही साथ जहांगीर भी नाम आप याद रख लीजिए, अच्छा रहेगा। अकबर और जहांगीर इन दोनों के शासनकाल के थे ये, इन्होंने ही रामचरितमानस की रचना किए हैं। निम्न में से कौन सी स्थानिक जाति है बताएं? स्थानिक जाति नंबर सिक्सटीन, ऑप्शन ए धनेश यानी कि हॉर्नबिल आपको बता देना है। कह रहे गुरुत्वा गुरुत्वीय जो कैपिटल जी है इसका स्थिरांक स्मॉल जी के सापेक्ष है। यहाँ पे आप आराम से याद कर ले, small G equal to G M by R square होता है। यहाँ पे कौन सा है जो सदिश दिख रहा है आपको? विस्थापन, संवेग, चुंबकीय क्षेत्र तीव्रता छोड़ के आप ऐसे कहिए कि तीन, यहाँ पे ना तीनों है तो ऑप्शन नंबर डी ही टिक करना होगा, किसी एक को छोड़ नहीं सकते हैं। विस्थापन, संवेग, चुंबक क्षेत्र की तीव्रता, ये सभी क्या है? सदिश हैं, जिसके लिए आपको ऑप्शन नंबर डी ही टिक करना होगा। ढल्ली राजहारा क्षेत्र से लौह अयस्क किस इस्पात संयंत्र को आपूर्ति किया जाता है? तो यहाँ पे आपको ए राइट आंसर भिलाई आप ध्यान रख लीजिएगा। नंबर ट्वेंटी है, एक हर्ट्ज बराबर है कितना के? एक साइकिल बाई पर सेकेंड आपको बता देना है, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नंबर ट्वेंटी वन, तैलीय तैली पतली फिल्मों में सुंदर दिखने वाले रंगों प्रकाश में होने वाली घटना से होते हैं, जिन्हें क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर आप बी को याद रख लीजिएगा, व्यतिकरण कहते हैं। तैली पतली फिल्म में सुंदर दिखने वाले रंग प्रकाश में होने वाली घटना से होते हैं, इन्हें व्यतिकरण कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फूलों की घाटी उत्तराखंड के किस स्थान पर है और ये पूरा वर्ल्ड फेमस है, इसके लिए आपको बताना है चमोली जिले में। B right answer, world level पे फेमस है फूलों की घाटी, उत्तराखंड राज्य के चमोली जिले में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व में भारत उत्पादन में अग्रणी है, किस चीज़ के उत्पादन में? Mica, option number C, mica मतलब हो जाता है आपका अबरक, ठीक है। इसके उत्पादन में लगभग भारत का ना अस्सी परसेंट उत्पादन होता है, ये भारत उत्पादन करता है। ऑप्शन सी बताइएगा। रुधिर वर्ग का पता किसने लगाया था?
लैंडस्टीनर ने। ऑस्ट्रेलिया के थे ये। सवाल यह भी पूछा जाता है कि ये कहाँ के रहने वाले थे? ऑस्ट्रेलिया के थे लैंडस्टीनर। इन्होंने ही ऑप्शन नंबर आपको यहाँ पे रुधिर वर्ग के लिए बी टिक करके बता देना है। यौगिक जिनमें कार्बन कार्बन द्विबंध होते हैं क्या कहलाते हैं? अल्किन्स। ऑप्शन नंबर बी बताइएगा। बांग्लादेश में प्रवेश के पश्चात गंगा नदी निम्न में से किस रूप में जानी जाती है? गंगा नदी में जैसे ही जाती है ये, बांग्लादेश में जैसे ही गंगा नदी जाती है ना, ये बन जाती है पद्मा। निम्नलिखित में से बताइए राज्यों में से कौन सा एक साधारण नमक का अधिकतम उत्पादन करता है? Option number D Rajasthan. Rajasthan ध्यान रखिएगा जो है ना साधारण नमक का सबसे ज़्यादा उत्पादन इन सब में से करता है। निम्न इन सब में से किसकी रोपण फसल कौन सी है जो नहीं है बताएं? चाय है, कॉफ़ी है, रबर है, गन्ना नहीं। यहाँ पे देखिए रोपण फसल का मतलब मतलब होता है कि एक धान यानी कि एक फसलीय कृषि होता है, ठीक है, जिसमें कि अधिक से अधिक मतलब कहिए ज़्यादा लेवल पर खेती की जाती है। तो यहाँ पे आपको गन्ना ध्यान रखना है। नाथुला दर्रा भारत को जोड़ती है, option number B Nathula. Sikkim में डोग्यका श्रेणी में है यह, भारत को चीन से जोड़ने का काम करती है। निम्नलिखित नदियों में से किस एक का मानसरोवर झील के पास स्रोत नहीं है? झेलम का है, सतलज का है, सिंधु का है, चिनाब का नहीं है। चिनाब यह सिंधु की सहायक नदी है, याद रखें। बारालाचा दर्रे के पास से ये निकलती है। कहाँ से? बारालाचा दर्रा के पास से ये निकलती है। सिंधु का उद्गम पूछेगा स्थल तिब्बत में मानसरोवर के पास खानोख्यायाब करके है, सानोख्यायाब करके हिमनद यहीं से निकलती है, इसको भी आप जरूर ध्यान रख लीजिएगा। प्रथम संवैधानिक संशोधन अधिनियम 1951 किससे संबंधित है? कुछ राज्यों की कृषि भूमि में सुधार से संबंधित है। नंबर 31 का सी राइट आंसर है। इराक की सीमा घिरी है कितने देशों से? इराक की सीमा टोटल छः देशों से घिरी हुई है, जिसमें कि आपका टर्की है, ईरान है। इराक की सीमा इराक क Iraq, Turkey, Iran, Kuwait, Saudi Arab, Jordan, Syria, इन सब से ये घिरी हुई है। भारत को गणतंत्र क्यों कहा जाता है बताइए? 33 का डी, यहाँ राज्य का प्रमुख निर्धारित अवधि के लिए चुना जाता है। यहाँ पे हो जाएगा डी बिल्कुल सही जवाब। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा के अशोक चक्र में कितनी आराएं होती है भारतीय राष्ट्रीय जो झंडा है इसके बीच में आप जानते हो 24 आराएं, जिसे आप स्पोक्स भी कहते हैं। तो यहाँ पे 24, ऑप्शन नंबर 34 का सी बिल्कुल सही जवाब है। नंबर 35 है, संसद के दो दोनों सद, दोनों सदनों का संयुक्त अधिवेशन आयोजित होता है। एक ऐसे विधेयक पर विचार करने और उसे पारित करने के लिए जिस पर दोनों में मतभेद हो, जब मतभेद होगा तभी ना दोनों का जो है ये कहिए कि संसद का दोनों सदन संयुक्त अधिवेशन के रूप में मतलब एक साथ किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन मौर्य शासकों का सही कालानुक्रम है? मौर्य शासक का पूछा ना, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चंद्रगुप्त, बिंबिसार, अशोक, आप याद रखिएगा। नंबर 37, हर्षवर्धन का शासनकाल लगभग इन सब में से कितनी अवधि तक के लिए रहा था? हर्षवर्धन का बताइए। आपको यहाँ पे डी बताना है कितने वर्षों के लिए, 40 वर्षों के लिए रहा था। निम्नलिखित में से कौन सा एक बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म में सामान्य नहीं है? तो यहाँ पे आपको बताना है 38 में ए राइट आंसर, दोनों ही मोक्ष हेतु कठोर तपस्या एवं अति संयम आवश्यक है ऐसा मानते थे। यह दोनों में एक समान नहीं है, आपको ध्यान रखना है। मगध में मौर्य साम्राज्य के तात्कालिक उत्तराधिकारी कौन थे? यहाँ पे आप शुंग, मगध में मौर्य साम्राज्य के तात्कालिक उत्तराधिकारी पूछेगा, शुंग थे। तत्वतः वर्ण व्यवस्था इन सब में से किस पर आधारित? इसमें से उपजीविका पर, ऑप्शन नंबर आपको यहाँ पे सी बताना है। भारत का विभाजन किया गया था माउंटबेटन योजना 1947 के द्वारा। भारत का विभाजन कैसे हुआ? तो ये माउंटबेटन योजना उन्नीस सौ सैंतालीस के द्वारा हुआ था। बंगाल में द्वैत शासन की स्थापना किसने किया था? ए लॉर्ड क्लाइव के द्वारा बंगाल में द्वैत शासन कहिए सरकार कहिए इसकी व्यवस्था की गई थी। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह द्वारा हुआ सबसे महत्वपूर्ण परिवर्तन क्या था?
ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन का अंत होना, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की वजह से ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन का अंत होना बताइएगा। पुराणों की संख्या कितनी है? अठारह। पुराण की संख्या अठारह है। इसके रचयिता पूछा जाता है, लिखने वाले का नाम बताइए क्या है, तो आप यहाँ पे लोमहर्ष और इनके पुत्र उग्र श्रवा याद रखिएगा, उग्र श्रवा। पार्सियन भारत में सर्वप्रथम आए, सूरत में आए थे। पार्सियन भारत में सबसे पहले कहाँ? सूरत में आए। चांद बीबी जिन्होंने अकबर के बल के सामने समर्पण कर दिया था, ये कहाँ की शासन थी, शासक थी, शासिका थी? यहाँ पे आपको 46 का बताना है, ए राइट आंसर, अहमदनगर की। चांद बीबी कहाँ की? अहमदनगर की शासिका थी और अकबर अकबर के बल के सामने समर्पण कर दी थी उन्होंने। निम्न हैलोजनों में कौन सा है जो परमाणु का आकार जिसमें कि सबसे बड़ा होता है? ए आयोडीन आपको बता देना है। टीपू सुल्तान शासक थे। टीपू सुल्तान कहाँ के शासक थे? मैसूर के। C right answer. Nadir Shah जिसने भारत पर आक्रमण किया था, सी राइट आंसर, ईरान से। दक्कन पर विजय प्राप्त करने वाले प्रथम मुसलमान, ऑप्शन ए अलाउद्दीन खिलजी बताइएगा। किस स्थान पर उच्च ज्वार भाटाओं में, किसी स्थान पर कह रहा है उच्च ज्वार भाटाओं में कितना अंतराल होता है? बारह घंटे छब्बीस मिनट का बताएंगे। किसी स्थान पर उच्च ज्वार भाटा में बारह घंटे छब्बीस मिनट का क्या होता है? अंतराल रहता है। द्विबीजपत्रियों में परागकण में होते हैं तीन जनन छिद्र, option number B right answer. द्विबीजपत्रियों में परागकण कैसा? तीन जनन छिद्र वाले होते हैं। भारत में स्वीकार्य ध्वनि प्रदूषण स्तर की सीमा कितना से कितना रखी गई है? चालीस से पैंतालीस डेसिबल आप यहाँ पे बता सकते हो। बहिर्मुखता सिद्धांत अर्थशास्त्र की एक शाखा का मूल सिद्धांत है। ऑप्शन ए इन्वायरोनॉमिक्स सही जवाब हो जाएगा।
बहिर्मुखता सिद्धांत जो है अर्थशास्त्र के एक शाखा का मूल सिद्धांत है, किसका है? ये ना इन्वायरोनॉमिक्स का होता है, ध्यान रखेंगे। बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं आधुनिक भारत के नए मंदिर हैं। ऑप्शन नंबर डी पंडित पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा ये कही गई बात है। अंकीय परिपथों द्वारा किस प्रकार की सूचना पद्धतियों को मान्यता दी जाएगी? 56 का द्वि द्विआधारी पद्धति होगा। अंकीय परिपथों द्वारा किस प्रकार की सूचना पद्धतियों को मान्यता दी जाएगी? द्विधारीय पद्धति को हो जाएगा ए राइट आंसर। निम्न में से कौन राजनीतिज्ञ नहीं था? 57 का right answer option number S L S L Bahuguna, ठीक है। गुलजार साहब, Jayalalithaa, N H H N Bahuguna, ये सभी नेता थे, राजनीतिज्ञ थे। मदन मोहन मालवीय को महात्मा की पदवी किसने दी? महात्मा मदन मोहन मालवीय आप जानते हो ना, किसके द्वारा दिया गया था? ये दिया गया था option number C Gopal Krishna Gokhale के द्वारा। यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में सेनेटर के रूप में प्रवेश करने वाला पहला हिंदू अमेरिकन का नाम? 59 का राइट आंसर हो जाएगा option D Tulsi Gabbard. US House of Representatives में सेनेटर के रूप में प्रवेश करने वाला पहला हिंदू अमेरिकन का नाम तुलसी गब्बार्ड आपको बताना है। सही मिलान यहाँ पर करिए। नंबर 60 में क्या होगा? अंडपीतक क्या प्रोटीन और वसा, ये सही दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत छोड़ो आंदोलन के समय वायसराय कौन था? भारत छोड़ो आंदोलन के समय number 61 C Lord Linlithgow आपको यहाँ पे बता देना है। इनका कार्यकाल आप जान लीजिए, अच्छा रहेगा। 1936 से लेकर के 1943 तक इनका कार्यकाल रहा था। आईपीसीसी इसका पूरा नाम लिखिए, फुल फॉर्म आपको याद करना ही पड़ेगा किसका क्या होता है। 62 का आपको यहाँ पे सी बता देना है। Intergovernmental panel on climate change IPCC का पूरा नाम होता है। भारत सरकार अधिनियम 1935 को दासता का नया घोषणा पत्र किसने कहा था? 63 सही जवाब हो जाएगा option number C Pandit Jawaharlal Nehru कहे थे। भारत सरकार अधिनियम 1935 को दासता का नया घोषणा पत्र जवाहरलाल नेहरू के द्वारा कहा गया था। बताइए, काजू की फसल पर एंडोसल्फान के छिड़काव के फलस्वरूप महाविपदा के स्तर पर प्रदूषण हो गया था, कहाँ पर? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हुआ था, ए मतलब कि केरल में हुआ था।
फंक्शनल यानी कि प्रायोजी राजस्व संबंधित है कहाँ से? ऑप्शन नंबर आपको यहाँ पे बताना होगा डी राइट आंसर, अब्बा पी लर्नर से ये संबंधित है। देखिए समझिए, प्रायोजी राजस्व का विचार अब्बा कहिए या अस्बा करके होता है। अस्बा पी लर्नर ने नाइनटीन सेवेंटी, उन्नीस सौ सत्तर के दशक में दिए थे। इस सिद्धांत के अनुसार ना वृद्धि, रोजगार, समृद्धि या महंगाई को कम करने के लिए लगातार प्रयास करना होता है, ये संबंधित है इसी से। फैरड किसका एकक है? ए राइट आंसर हो जाएगा, फेराडे धारिता का होता है। फैरड लिखा है, फेराडे कहिए, धारिता का होता है, ध्यान रखिएगा। निम्न में से कौन सा इम्पैक्ट प्रिंटर है? इसके लिए आपको बताना होगा option number D, daisy wheel printer सही जवाब है। अमोनियम सल्फेट में मौजूद नाइट्रोजन का प्रतिशत है कितना? हो जाएगा 21 percent. A right answer. Ammonium sulphate में नाइट्रोजन होता है, ठीक है, कितना परसेंट? 21 परसेंट होता है नाइट्रोजन अमोनियम सल्फेट में। निम्न में से विषम पद को पहचानिए जो सबसे अलग आपको दिख रहा हो। देखिए ऑप्टिकल फाइबर, पेयर वायर और ये केबल एक होता है, लेकिन माइक्रोवेव आप जानते हो सबसे अलग दिख रहा है। 1923 ईस्वी में स्वराज पार्टी बनाने के लिए मोतीलाल नेहरू के साथ मिलने वाला कांग्रेस का अन्य नेता का नाम बताइए क्या था? नंबर यहाँ पे आपको 70 का बता देना है बी, चितरंजन दास। भारतीय संविधान के किस भाग में मूल कर्तव्य निर्धारित किए गए हैं? 71 सही जवाब हो जाएगा। देखिए संविधान में नागरिकों के मौलिक कर्तव्य 1976 यानी कि 1976 के द्वारा, याद करें इसे, 1976 के द्वारा जो गठित हुआ था स्वर्ण सिंह समिति, इसी के सिफारिश पर बयालीसवें संविधान संशोधन फोर के ए में जोड़ा गया था मूल कर्तव्य। केंद्रीय मंत्रिमंडल में मंत्रिमंडल सदस्य का पद निम्न में से किसको मिलता है? योजना आयोग का उपाध्यक्ष यहाँ पे आपको बता देना है, बी राइट आंसर। पृथ्वी की किस अक्षांतर रेखा पर सबसे लंबे दिन को सूर्य का प्रकाश 24 घंटे उपलब्ध रहता है? साढ़े छियासठ डिग्री आपको बताना है, बी राइट आंसर है। आंग सान सू की कहाँ की मूल निवासी है? म्यांमार, बी राइट आंसर हो जाएगा।
डीपीटी वैक्सीन किन बीमारियों से बचाव के लिए दिया जाता है? ए डिप्थीरिया, काली खांसी और टिटनस से बचाव के लिए डीपीटी वैक्सीन दिया जाता है। नंबर 76, कौन सा ग्रह पर जल चक्र मौजूद है? ऑप्शन बी राइट आंसर। कहाँ पर है? पृथ्वी पर है। हीरकों यानी कि कह रहा है कि डायमंड्स का दाम जल में अधिक होता है क्योंकि, ऑप्शन नंबर आपको यहाँ पे बता देना है बी, क्योंकि ना क्रेताओं के लिए उनकी सीमांत उपयोगिता जल से अधिक होती है। बी सही जवाब है। पाँच परसेंट जल वाले एथेनॉल को क्या कहते हैं? पाँच परसेंट जल वाले एथेनॉल को कहते हैं ऑप्शन सी, यानी कि परिशोधित स्पिरिट कहा जाता है। पाँच परसेंट आप यहाँ पे ध्यान रखिए, देखिए पंचानवे परसेंट, चलिए इसे रहने दीजिए, समझ लिए इस बात को। पाँच परसेंट जल वाले जल वाले एथेनॉल को क्या कहते हैं? परिशोधित स्पिरिट, आपको बस याद रखना है। फिर नेक्स्ट सवाल ये जब आएगा इसको अच्छे से एक्सप्लेन किया जाएगा। निम्न भूमि प्रयोगों में से कौन सा विशेष आर्थिक क्षेत्रों तक सीमित है? ऑप्शन नंबर बी मुक्त व्यापार केंद्र सही जवाब हो जाएगा। ब्राजील धारा के पूर्व की ओर चलते रहने को कहते हैं, क्या कहते हैं? ए दक्षिण अटलांटिक अपवाह। ब्राजील धारा के पूर्व की ओर ओर चलते रहने को दक्षिण अटलांटिक अपवाह कहते हैं। सत्याग्रही एम के गांधी को सत्याग्रह करने के लिए सबसे पहले कब जेल हुई थी? सबसे पहले बताइए कब हुआ था? नंबर 81 का ऑप्शन नंबर आपको बी बताना है, वर्ष 1908 में। वर्ष 1908 नहीं, सवाल क्या कह रहा है फिर से देखिए, एम के गांधी को सत्याग्रह करने के लिए सबसे पहले जेल कब हुआ था? यहाँ पे आपको 1908, हाँ बिल्कुल 1908 ही होगा, सही जवाब है बी राइट आंसर। संचार उपग्रहों का प्रयोग किया जाता है संचार संकेत प्राप्त करने और पुनः प्रेषित करने के लिए संचार उपग्रह का प्रयोग किया जाता है। भारत में प्रत्यावर्ती धारा की आवृत्ति कितना हर्ट्ज होती है? 50। ए राइट आंसर, ध्यान रखिएगा। भारत में प्रत्यावर्ती धारा के लिए पूछा जाता है, इसके लिए आपको 50 हर्ट्ज बताना होता है। देखिए अगर आप इसे ऐसे समझिए, 230 वोल्ट एसी हो गया 50 हर्ट्ज, इस तरह से आप याद रखिएगा। सुधारक अखबार की शुरुआत किसने किया था?
गोपाल जी अगरकर के द्वारा सुधारक अखबार की शुरुआत की गई थी। Number 85, one straw revolution किसने लिखा है? Option number D Masanobu Fukuoka ने। वाई सोशलिज्म पुस्तक के लेखक का नाम Jayaprakash Narayan, D right answer. शरीर का तापमान सहना कम होने के कारण शरीर से अधिक ताप की हानि के फलस्वरूप अल्प ताप होता है। तो यहाँ पे आप ऑप्शन नंबर भी बताएंगे, मानवों में होता है, बी राइट आंसर है। विश्व भर में समाप्त कर दिया गया रोग का नाम बता दीजिए क्या है? ऑप्शन नंबर डी चेचक को एक तरह से कहिए कि पूरे विश्व में समाप्त किया जा चुका है। राष्ट्रपति के पद की रिक्ति अवश्य भरनी होती है कितने टाइम पीरियड में? नंबर 89 का सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बताइए। राष्ट्रपति के पद के बारे में कहा कितने दिन में भरना जरूरी होता है? छः महीने के भीतर। ए सही जवाब। अनिवासी भारतीय यानी कि एन आर आई होता है ना, एन आर आई दिवस अंकित किया जाता है, बताइए तो कब ये होता है? 9 जनवरी को। ए आपको बता देना है। रुधिर यानी कि ब्लड है, ब्लड क्या है? ब्लड है ऑप्शन नंबर ए, संयोजी उत्तक होता है ब्लड। प्राकृतिक आपदा जिसमें गहरी झील के जल से कार्बन डाइऑक्साइड सहसा फूटती है, क्या कहलाती है? कहलाती है ऑप्शन नंबर आपको बता देना है यहाँ पर डी, लिमिनिक कहलाती है। नंबर एटी नाइन्टी थ्री बताइए, स्टील रबर से अत्यधिक प्रत्यास्थ है क्योंकि, क्योंकि ऑप्शन नंबर ए स्टील को अधिक विरूपण बल चाहिए होता है। मौखिक गर्भ निरोधक के रूप में प्रयुक्त हार्मोन कौन सा है? Progesterone, B right answer. मौखिक गर्भ निरोधक के रूप में प्रयुक्त जो हार्मोन है वो कौन सा है? प्रोजेस्ट्रोन है। सीमा पार प्रदूषण या फिर जिसे आप अम्ल वर्षा कहते हो, इसका कारण होता है option number D nitrogen oxide और सल्फर ऑक्साइड के वजह से होता है। 96, चार पांच सवाल मैथ्स का रहेगा, आपको खुद सॉल्व करना है, इसका ए राइट आंसर आएगा। 97 को सॉल्व करिएगा, ऑप्शन नंबर फिर से ए आएगा। 98 को सॉल्व करिएगा, ऑप्शन नंबर बी आएगा 25 सेकेंड। 99 को सॉल्व करिएगा, ए आएगा। 12 दिन 100 को सॉल्व करिएगा, ऑप्शन नंबर बी आएगा 6 सेकेंड। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर तो प्रैक्टिस सेट नंबर 26 खत्म होता है। एक इंपॉर्टेंट बात आप लोग थोड़ा सा ध्यान दे दें, जो भी लोग इस क्लास को देख रहे हैं यहाँ तक आ चुके हैं, आपके लिए एक बहुत ही अच्छी बात है। देखिए आपको एक बात समझना पड़ेगा, अगर आप बिहार दरोगा की तैयारी कर रहे हो, अगर आप घर में ही रह के पढ़ाई कर रहे हो, ऑफलाइन वगैरह क्लास कहीं नहीं जा पा रहे हो, ऑनलाइन सेट लगा रहे हो, क्योंकि बहुत सारा मैसेज इधर 4-5 दिनों में आया है कि सर क्लास हर दिन दिया करिए दरोगा का, कम से कम एक प्रैक्टिस सेट तो ज़रूर दीजिए, क्योंकि कहीं और क्लास नहीं करना होता है। तो आप लोग फ्रेंड्स एक बात समझिए अच्छे से, अगर आप घर में ही रह के पढ़ाई कर रहे हैं, आपको पढ़ाई का लेवल थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा। थोड़ा बहुत होता है कि पढ़ वढ़ के इधर उधर करके मैनेज करके छोड़ दिया जा रहा है, अगर पढ़ाई आप अपनी पढ़ाई को छोड़ दे रहे हैं, आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि देखिए हर जिला में एक से दो ऐसा कोचिंग है जो बिहार दरोगा के लिए सही रणनीति से तैयारी करवा रहा है। और बिहार की राजधानी पटना में आप जानते हो ढेर सारा कोचिंग क्लास है। अच्छे अच्छे टीचर का नाम आपने ज़रूर अभी तक यूट्यूब पे सुन लिया होगा, जो पढ़ा रहे हैं, तैयारी करवा रहे हैं, उनके पास देखते होंगे कि वर्दी वगैरह में काफ़ी सारे स्टूडेंट आते हैं, दिखाते हैं कि हाँ यहीं से पढ़ के ये लोग दरोगा की तैयारी कर रहे हैं, तैयारी कर चुके हैं। आप सोचिए कि वो लोग तैयारी कर रहे थे, उनका काफ़ी लोगों का जॉब हो चुका है। जो लोग कोचिंग जाके अच्छे अच्छे टीचर से पढ़ रहे हैं, उनको अच्छे से सजेशन दिया जा रहा है, क्लास करवाया जा रहा है, उनके सामने आप अपने आप को थोड़ा कंपेयर करिए। अगर आप बस घर में रह के किसी भी रीजन से बाहर नहीं पढ़ पा रहे हैं, खुद से तैयारी कर रहे हैं, क्या आपका और उनका लेवल अभी से सही है? क्योंकि तीन चार महीना पहले से ही बिहार दरोगा का जो क्लास है बड़े बड़े कोचिंग संस्थानों में स्टार्ट हो चुका है। यानी कि आप समझिए नवंबर दिसंबर से ही क्लास स्टार्ट है। 2022 के नवंबर दिसंबर अक्टूबर से दरोगा का बैच स्टार्ट हो चुका है और काफ़ी हद तक पढ़ाई उन लोगों का अच्छा हो चुका है। आप अपने आप को थोड़ा देखिए आप किस लेवल पे हो। ज़रूरी नहीं है कि कोचिंग जाने वाले बच्चे ही दरोगा का या फिर कोई भी जॉब निकालेंगे, घर में रह कर भी पढ़ने वाले काफ़ी कुछ कर चुके हैं। आप थोड़ा सा पढ़ाई पे अपना फोकस करिए, टाइम अच्छे से कम से कम दीजिए। जो भी लोग कोचिंग संस्थान जाकर कहीं और जाके जितना देर पढ़ते होंगे, फिर घर में होमवर्क करते होंगे, कोशिश करिए उसी के लेवल का आप भी तैयारी घर में रह के कर सकें। ऑनलाइन यानी कि यूट्यूब पे बेस्ट से बेस्ट क्लास हर एक चीज़ के लिए अवेलेबल है, वहाँ से फ़ायदा लीजिए, अपना आप जॉब निकालिए। आगे आपकी मर्जी, आपको किस तरीके से पढ़ाई करना है। अगर आप लोग करेंट अफेयर्स देखना चाहते हैं, इस चैनल पर आकर चैनल को सब्सक्राइब करिए। हर दिन एक बजे करेंट अफेयर्स का क्लास आता है, उसे भी देखिए। एन सी ई आर टी सार संग्रह का क्लास दिया गया है, उसे तो ज़रूर एक से दो से तीन बार हर एक क्लास को अभी से आप लोग अच्छे से देख करके अपना हर एक टॉपिक पे कवर अच्छे से कर लीजिए, पकड़ अच्छे से बना लीजिए। मिलते हैं जल्द ही एक और नए प्रैक्टिस सेट के साथ।